नमस्कार दोस्तों, Pooja Designs and Stitching में आपका स्वागत है। आज हम स्लीव डिज़ाइन का वीडियो आपके साथ शेयर करने वाले हैं, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, मैंने लाइनिंग पर स्लीव कटिंग कर ली है, जिस तरीके से हम नॉर्मल स्लीव कटिंग करते हैं, और ये मेरा मेन फैब्रिक है। अब हमें सबसे पहले लाइनिंग पर ये देखिए डेढ़ इंच पर मैंने इस तरीके से निशान लगा लिया है, ये देखिए। और फिर इसको हम एक इंच पर गोलाई इसमें देंगे, कर्व एक इंच पर लगाएंगे, तो इस तरीके से इसमें हम सेफ डाल देंगे। और इसी सेफ पर मैं यहाँ पर कटिंग कर लूँगी। अच्छे से आप पहले एडजस्ट कर लें, स्लीव छोटी बड़ी ना रहे, और फिर इस पर हमने कटिंग कर ली है, ये देखिए। और कुछ इस तरीके से ये हमारी सेफ आई है स्लीव की। अब हम मेन फैब्रिक को सीधा रख के उस पर लाइनिंग को इस तरीके से रखते हुए और नीचे नीचे जहाँ हमारा हमने अभी कटिंग की थी वहाँ हमें सिलाई लगानी है। मैं पिन लगाकर यहाँ इसको अच्छे से एडजस्ट कर लेती हूँ ताकि सिलाई के वक्त ये छोटा बड़ा ना हो। घुमाते समय चौक से निशान लगाकर उसी पर हमें सुई को नोक को रोकना है। इससे क्या है कि हमारा परफेक्ट कॉर्नर बनता है। अब मैं यहाँ से पिन हटा लूँगी और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हम यहाँ पर कटिंग कर देंगे। अब छोटे-छोटे कट्स लगा देंगे, पलटने में हमें आसानी रहे। अब हम इसको पलट लेंगे, ये देखिए। और कुछ इस तरीके से ये हमारी सेप बनकर आई है। तो किनारे वाली सिलाई हम यहाँ पर लगा लेंगे।
ये देखिए किनारे वाली सिलाई हमारी लग चुकी है। अब मैंने एक स्ट्रिप ली हुई है रेड कलर की, इसकी जो चौड़ाई है वो ढाई इंच है। अब हम इसको सिलकर और पलट लेंगे। ढाई इंच की पट्टी में हमारी एक इंच की फ्रिल पलटने के बाद अच्छे से तैयार हो जाती है। अभी देखिए मैं स्टिक की मदद से इसको पलट लूँगी। ये देखिए इस तरीके से हमने इसको पलट लिया है। अब मैं इस पर अच्छे से चौड़ा करके इसको प्रेस लगा लूँगी। अब ये देखिए मैंने इस पर प्रेस भी लगा लिया। अब हम इस पर छोटी-छोटी फ्रिल डालकर इसको रेडी करेंगे। कंप्लीट इसी तरीके से हमें पूरी स्ट्रिप में फ्रिल डालनी है। ये देखिए फ्रिल मेरी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसको स्लीव पर अटैच करेंगे। तो इस स्लीव के नीचे की साइड से मैं इसको अटैच कर रही हूँ। थोड़ा सा सिलाई मार्जिन दबाते हुए हमें इसको अटैच करना है।
ये देखिए, घुमाव पर अच्छे से घुमाते हुए हम इसको इस तरीके से अटैच कर लेंगे और जो सेंटर है हमारा, यहाँ पर हम फ्रिल को कट करेंगे। पक्का करने के बाद मैं यहाँ फ्रिल को कट कर लूँगी। ये देखिए, और अब इसको दूसरी साइड से एडजस्ट करते हुए हम यहाँ पर लगाएंगे, तब इसमें लुक भी अच्छा आता है और बिल्कुल फिनिशिंग के साथ लगती है। डायरेक्ट घुमाने पर यहाँ पर ये कॉर्नर अच्छे से नहीं बनता इसमें, इसलिए मैंने यहाँ पर इसको काटा है। आप चाहें तो इसको घुमाकर भी लगा सकते हैं। ये देखिए, फ्रिल लगकर कंप्लीट हो चुकी है। अब मैं यहाँ पर एक लेस ली है मैंने गोल्डन और इसमें रेड कलर मिक्स है, तो इसको मैं यहाँ पर अटैच करूँगी। कॉर्नर पर इसको पहले ही आप पलट के अच्छे से घुमा लें कॉर्नर बनाते हुए। लेस अटैच करने से इसका लुक और भी सुंदर आ जाता है। ये देखिए, लेस लगकर कंप्लीट हो चुकी है दोनों साइड से। इस तरीके से मैंने दोनों स्लीव कंप्लीट कर लिए हैं। ये देखिए, तो डिज़ाइन हमारा यहाँ पर कंप्लीट होता है। देखिए इस तरीके से ये स्लीव है, साढ़े पाँच इंच हमारी रेडी है। तो देखिए स्लीव तैयार हो चुकी है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.